I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ने वाले बहुत ही प्यारी सी कहानी है, मोरल स्टोरी Two Frogs, दो मेंढक। दो मेंढकों की आज ये कहानी पढ़ने वाले हैं। देखो क्या है। Once two frogs lived in a marsh. एक समय की बात है, दो मेंढक, लिव्ड मतलब रहते थे, कहां पर? इन अ मार्स। मार्स का मतलब यहां पर क्या है? दलदल। दलदल में रहते थे। एक समय की बात है, दो मेंढक कहां रहते थे? दलदल में रहते थे, ठीक है। दे वर वेरी हैप्पी, वे बहुत खुश थे। दे मतलब वे, वर मतलब थे, दो लोग हैं इसलिए वर लगा है, एक के लिए वॉज लगता है, ठीक है। दे वर वेरी हैप्पी, वो बहुत खुश थे। विद देयर लाइफ देयर, अपनी जिंदगी से, वहां, वहां अपनी जिंदगी से, उस दलदल में अपनी जिंदगी से वो बहुत ज्यादा खुश थे। बट लेकिन as the summer season approached, लेकिन जैसे ही समर का मतलब गर्मी का जो सीजन था, मौसम था, अप्रोच मतलब वो आया, अप्रोच का मतलब होता है नजदीक आना, है ना। जैसे ही गर्मी का मौसम नजदीक आया, सीजन है ना, ऋतु, ग्रीष्म ऋतु नजदीक आई, the marsh began to dry up. जो मार्स था, मतलब मार्स का मतलब जो दलदल था, बिगेन वो शुरू हो गया, टू ड्राई अप सूखना शुरू हो गया। गर्मी का सीजन जैसी आया, वो दलदल क्या हो गया, सूखना स्टार्ट हो गया, सूखने का काम चालू हो गया उसका। इन अ फ्यू डेज, और कुछ ही दिनों में, the marsh got totally dry. जो मार्स था, जो दलदल था, गॉट मतलब वो हो गया, क्या हो गया, टोटली पूरी तरह से, ड्राई मतलब सूख गया, पूरी तरह से सूख चुका था वो, पूरा ड्राई हो गया वो। So the frogs decided to leave that place and took out for some other shelter for themselves. So the frogs decided, तो जो मेंढक थे उन्होंने, मेंढकों ने डिसाइड किया, फ्रॉक्स ने डिसाइड किया, फैसला किया। क्या फैसला किया? टू लीव दैट प्लेस, कि वो उस जगह को छोड़ देंगे। पहले वो दलदल में रहते थे, गर्मी की वजह से दलदल सूख गया, तो फ्रॉक्स ने क्या डिसाइड किया, टू लीव दैट प्लेस, कि उस जगह को हम छोड़ देंगे, and look out for some other shelter. And look out मतलब खोजेंगे, ढूंढेंगे, तलाश करेंगे, किसकी, फॉर अदर शेल्टर, कुछ दूसरे घर की। शेल्टर का मतलब होता है रहने की जगह, आश्रय, ठीक है। हम्म। कोई दूसरा आश्रय, आश्रय ढूंढेंगे, फॉर देमसेल्व्स मतलब खुद के लिए, उनके लिए, अपने लिए कहने का मतलब है ना। तो उन्होंने डिसाइड किया कि इस जगह को छोड़ देंगे और अपने लिए दूसरा कोई जगह ढूंढेंगे रहने के लिए, शेल्टर ढूंढेंगे, ठीक है। They reached a deep well, वे पहुंचे, कहां पहुंचे, एक गहरी कुएं के पास पहुंचे। रीच्ड अ डीप वेल, वो एक गहरी कुएं पर पहुंच गए।
ठीक है, देखो रीच के बाद कोई एट या ऑन या टू ऐसा कोई प्रेपोजिशन नहीं लगता। दे रीच्ड, वो कहाँ पहुंचे, डायरेक्ट प्लेस का नाम लिखना है आपको, है ना। अ डीप वेल, वो एक गहरी कुएं पर पहुंच गए। They sat on the edge of the well, they sat on, वो बैठ गए कहाँ पर, द एज मतलब किनारे पे, ऑफ द वेल मतलब कुएं के, उस कुएं के, उस वेल के किनारे पे वो बैठ गए। एंड पीप्ड इनसाइड इट, अब पीप का मतलब होता है झांकना, पी डबल ई पी, और पीप्ड मतलब उन्होंने झांका। कुएं की जो एज होती, जो किनारा होता है, वहां पर वो बैठ गए। और इनसाइड मतलब के अंदर, इट मतलब इसके, इस वेल के अंदर वो उन्होंने झांका, ठीक है, देखा। It had a lot of water in it, it मतलब इस वेल को बोला इट, इसमें had a lot of water, बहुत सारा पानी था, इन इट मतलब अंदर में, इस वेल में इसके अंदर बहुत ज्यादा पानी था। It had a lot of water in it, इसके अंदर बहुत ज्यादा पानी था इस कुएं में। ऑन वन ऑफ, हाँ वन, ओ यानी one, one of the frogs got so overjoyed to see the water that it at once said. देखो one of the frogs, one मतलब एक, ऑफ द फ्रॉग्स मेंढकों में से एक, एक जो था गॉट हो गया, क्या हो गया, सो ओवरजॉयड, ओवरजॉयड इतना ज्यादा खुश हो गया वो, टू सी द वाटर, उस पानी को देख के कुएं के अंदर का, दैट की इट, वो जो मेंढक था वो, एट वंस तुरंत ही, सेड मतलब कहा, वो उसने तुरंत ही कहा, क्या कहा एक मेंढक ने, बहुत ज्यादा खुश हो गया था, तुरंत कह पड़ा, क्या कह पड़ा, this well looks quite a fit place for us to live in. ये जो वेल है, जो कुआं है, लुक्स लगती है, कैसी लगती है, क्वाइट अ फिट प्लेस, काफी अच्छा, फिट मतलब सुटेबल, उपयुक्त या उचित जगह लगती है, है ना, फॉर अस हमारे लिए, to live in, to live in रहने के लिए, इसके अंदर। ये जो वेल है बहुत ही फिट प्लेस है, अच्छी जगह है हमारे लिए, इसके अंदर रहने के लिए। It will be cool and safe inside, let's jump inside it. और आगे क्या कह पड़ा वो, इट विल बी कूल, ये ठंडी होगी, कूल होगी, एंड सेफ सुरक्षित होगी, इनसाइड मतलब अंदर, लेट्स जंप चलो कूदें, इनसाइड इट इसके अंदर। ऐसा उन दोनों में से एक फ्रॉग ने कह पड़ा, क्योंकि वो बहुत ज्यादा खुश था उतना सारा पानी देख के कुएं में। ठीक है, ओके, आगे देखते हैं। The other frog was wise enough and it replied. जो दूसरा जो फ्रॉग था वो काफी बुद्धिमान था और उसने जवाब दिया, रिप्लाई दिया। क्या रिप्लाई दिया? नॉट सो सून, इतनी जल्दी नहीं, माय फ्रेंड, मेरे दोस्त। वी लेफ्ट द मार्स, हमने छोड़ा था उस दलदल को, है ना, लेफ्ट मतलब छोड़ दिया था उस दलदल को। व्हेन इट हैड ड्राइड अप, जब वो पूरी तरह सूख चुकी थी। सो, इसीलिए फर्स्ट थिंग, तो पहले सोचो, पहले सोचो, how shall we come out of this well, If it gets dry, तो हाउ, कैसे शैल वी कम आउट, हम बाहर आएंगे ऑफ दिस वेल, इस कुएं से, इफ यदि इट गेट्स ड्राई, अगर ये सूख गई तो, अगर ये सूख जाए तो हम इससे बाहर कैसे आएंगे, इसके बारे में पहले सोचो। The first frog was speechless, जो दूसरा जो, अ, फ्रॉग था वो कैसा था, स्पीचलेस हो गया, मतलब सुन के बिल्कुल उसकी बोलती बंद हो गई, है ना। एज, क्योंकि ही रियलाइज्ड, वो समझ चुका था, दैट कि one must think before taking any step, one must think, किसी को भी सोचना चाहिए, है ना, बिफोर टेकिंग एनी स्टेप, कोई भी फैसला लेने से, कोई भी कदम आगे उठाने से पहले किसी को भी क्या करना चाहिए, पहले सोचना चाहिए। ये बात उसे समझ में आ गई थी, ठीक है। तो वो स्पीचलेस हो गया, वो शांत हो गया, उसकी बोलती बंद हो गई पहले वाले फ्रॉग की, ठीक है। तो इससे क्या सीखने को मिला, मोरल क्या है इसका, शिक्षा क्या मिलती है, we should think well before act, हमें काम करने से पहले अच्छी तरह सोचना चाहिए, ठीक है। Thank you very much my dear student. आपको स्टोरी कैसी लगी please let me know in the comment box. Thank you very much my dear and near ones.